नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। मार्केट लाइफ हाई पे है, आज भी आपने लाइफ हाई लगते हुए देखा है, लेकिन ऊपर से करेक्शन आई है और ये व्यू बन रहा था। मैंने इससे पहले वाली वीडियो में भी शेयर किया था कि व्यू पॉजिटिव रखना है, गिरावट में लेना है, लेकिन बेचना नहीं है और अभी नहीं लेना है। 950 पे आ गई है निफ्टी 20,930 से लेकर 900 के बीच में मेरा एक्यूमुलेशन का व्यू बन रहा है, टारगेट बन रहा है। अभी निफ्टी की ऑप्शन वैल्यू जो है बीस नौ सौ पचास की वो एक सौ चार पांच पे है। मेरी असली रेंज जो निकल के आ रही है वो 80 से लेकर 70 के बीच की है। तो ये अपडेट मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुका हूं। अब आगे बढ़ते हैं और तीन चार ऐसे स्टॉक्स हैं जिनमें पिटाई पड़ रही है, लेकिन उससे पहले बताना चाहूंगा बाजार में आज mid cap, small cap, Nifty, Sensex सब, सॉरी स्मॉल कैप नहीं, मिड कैप, निफ्टी, सेंसेक्स और बैंक निफ्टी, चार बड़े इंडाइसेस लाल निशान में अभी करंटली ट्रेड कर रहे हैं। बट अभी ये जो आखिरी का डेढ़ घंटा बचा है इसमें चेंज हो जाए मूड माहौल, ऐसा जरूरी नहीं है कि चेंज हो सकता है, ये बिल्कुल हो सकता है क्योंकि मार्केट ओवरऑल पॉजिटिव है और दो बजे के बाद ही एफ I Is लेने आते हैं। तो एफ I Is अगर आज भी लेने आए तो बाजार का मूड माहौल दोबारा बदलेगा। आज अभी तक जो एक्शन में स्टॉक्स हैं उनमें पहले तो आज Mankind Pharma को हम कैसे छोड़ सकते हैं, पाँच छह हजार करोड़ के बड़े इन्वेस्टर्स ने आज बिकवाली करी है, लेकिन उससे भी बड़े लोगों ने खरीदारी करी है। अभी नाम तो नहीं सामने आया बायर्स का, लेकिन आप देखिए स्टॉक को आज 1827 का लो लगाया है, 1870 पे ट्रेड कर रहा है। ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं डेज हाई पे पहुंचता हुआ दिख रहा है ये शेयर आज अपने। और जिस जो डील 8% डिस्काउंट में होनी थी वो डील तो हो गई, लेकिन शेयर केवल 2.5% नीचे है। तो ये अपनी स्ट्रेंथ आपको दिखाता हुआ Mankind Pharma. आज देखने वाली बात है कि नाम कौन से सामने निकल कर, निकल कर आते हैं, किसने खरीदारी करी है। अगर बड़े नाम सामने आए तो डेफिनेटली ये स्टॉक दोबारा 2000 और पोजिशनली 2200 रुपए के लक्ष्य दिखाएगा। मैं इस स्टॉक को लेकर बुलिश हूं, बट मेरे को भाव नहीं समझ में आ रहा अभी, तो मैं थोड़ा वेट करना चाहूंगा। Paytm ये रुकने का नाम नहीं ले रहा है, 5% आज फिर टूटता हुआ दिखा है। रिसेंटली इस कंपनी ने अपने अपडेट शेयर करे और कुछ बड़े अनाउंसमेंट भी करी, जहां कंपनी ने कहा कि आरबीआई ने जो कहा है कि अनसिक्योर्ड लोन पे कम फोकस किया जाए, छोटे-छोटे रुपए जो ज़्यादा बांट रही हैं बैंकें उन पे थोड़ा रोक लगाई जाए, और उन्होंने कहीं ना कहीं जो इनके पास पैसा मैनेज करने के लिए रेशो भी बढ़ा दिया गया है, तो इनका खर्चा बढ़ रहा है, जिसकी वजह से बैंकों का एनबीएफसीज को पैसा कैरी करना बैंकों से लेना थोड़ा महंगा हो रहा है और फिर आगे देने के लिए उन्हें और इंटरेस्ट रेट हाई करने हैं। तो ये सब चीज़ें Paytm को देखते हुए Paytm ने कहा कि हमारे जो आगे जो बिजनेस है उसमें 40 से 50% की गिरावट आएगी। कंपनी ने ये भी कहा कि जो हम 5 लाख से छोटे लोन बांट रहे हैं उन पे हम थोड़ा कम फोकस करेंगे अभी, उससे ऊपर वाले पे करेंगे, एंड जिसकी वजह से कंपनी को बड़ी मार पड़ते हुए दिखेगी।
एग्जैक्टली कंपनी की क्या वर्डिंग थी, company executive says to see about 40-50% decline in volume of postpaid business. Company executive says merchant loan growth could be around 35 to 45% going forward. Company executive says personal loan could be around 15 to 20%. Company says expanded offering to include higher ticket personal and merchant loan to lower risk and high credit worthy customers. तो ये सारी चीज़ें कंपनी ने कहा है, जिसके बाद कहीं ना कहीं स्टॉक का प्राइस काफ़ी हैवी टूटा, क्योंकि सारे के सारे ब्रोकरेज हाउसेस ने इसे डाउनग्रेड कर दिया। तो अभी भी मेरा कोई विचार बन नहीं रहा है लेने के लिए, क्योंकि अभी रिसेंटली नौ सौ रुपये पे वॉरेन बफे जी छोड़ के गए हैं और उन्होंने जो नौ सौ पे बेचा है ना, तब भी उसने उन्होंने छह सौ करोड़ रुपए का नुकसान लिया, छह सौ करोड़ रुपए का लॉस हुआ है उन्हें। लेकिन कभी कभार ये बताता है कि लॉस आप कहाँ बुक कर रहे हो कितना इंपॉर्टेंट है। इसमें अगर लॉस बुक नहीं करते तो अभी वो छह सौ वाला ऑलमोस्ट नौ सौ करोड़ का नुकसान हो जाता। Adani टोटल गैस आज पाँच परसेंट टूटता हुआ दिख रहा है, तो ब्राइटकॉम ग्रुप में भी पाँच परसेंट की गिरावट हो गई है। Prestige estate one sided rally के बाद आज शांत हुआ है पाँच परसेंट के करीब, और पीआई इंडस्ट्री में भी पाँच परसेंट की गिरावट है। तो ये कुछ आज हाईलाइटेड स्टॉक्स हैं जो नीचे आते हुए दिख रहे हैं। Adani टोटल गैस डेफिनेटली लोगों की पोर्टफोलियो में हो सकता है। इस स्टॉक में क्या करें क्या ना करें ये सवाल उठ सकता है। तो मैं इसके एक बार टेक्निकल लेवल्स भी आप सभी के साथ शेयर करूंगा और इंपॉर्टेंट जो है वो भी शेयर करूंगा। देखिए, पहले इंपॉर्टेंट ये है कि Adani total gas, Adani group का कोई भी स्टॉक ऐसा नहीं है कि आज खरीदो कल पैसा बनाना चाहो आप, समय दो पैसा जरूर बनेगा। वैल्यूएशन वाइज तो रीजनेबल नहीं है, लेकिन जब ग्रुप चलता है तो वैल्यूएशन देखता नहीं है। आपको मैं कहना चाहूंगा ये शेयर आपको होल्ड करना चाहिए ग्यारह सौ रुपये और थोड़ा सा नीचे एक हज़ार पचास के स्टॉप लॉस के साथ। बाकी स्टॉक में दोबारा से तेजी बनने की चांसेस ज़्यादा दिख रहे हैं एज कंपेयर टू गिरावट के। आज वॉल्यूम्स के साथ गिरावट हो रही है, थोड़ा नेगेटिव पॉइंट है क्योंकि इक्यावन लाख शेयर्स ट्रेड हो गए हैं। एवरेज वॉल्यूम जो है बीस बाईस लाख शेयर्स का है, लेकिन वो एवरेज है लॉन्ग टर्म का। अगर पोजिशनल शॉर्ट टर्म देखूं तो कल स्टॉक में बासठ लाख शेयर्स ट्रेड हुए हैं और <coughs> और पांच दिन में 1.78 करोड़ शेयर्स हैं। तो आज की गिरावट ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो गई है, कुछ बड़ी गिरावट है, नहीं, विदाउट वॉल्यूम ही कहूँगा मैं ऐसे, क्योंकि एवरेज वॉल्यूम से कम वॉल्यूम है। वहीं अगर दूसरी तरफ प्रेस्टीज स्टेट की बात करें तो ये तो भैया भागा ही इतनी तेज है कि चार पाँच परसेंट, अभी दो दिन पहले हज़ार पे था, अभी भी ग्यारह सौ उन्नीस पे, वो भी तब जब पाँच परसेंट टूट गया है। तो ये तो ठीक है, इतना गिरना लाजमी है। हमारा फेवरेट स्टॉक रहा है पाँच सौ रुपये से, तो ठीक है, चलेगा, कोई इशू नहीं है। लास्ट ब्राइटकॉम ग्रुप, इसमें मैं इंटरेस्टेड रहता ही नहीं हूँ और Avoid की राय देता हूँ, ना खरीदना ना बेचना है तो आप होल्ड कर सकते हैं, नहीं है तो आप Avoid कर सकते हैं। ये मेरी तरफ से आपके लिए कुछ स्टॉक्स थे और मार्केट की अपडेट थी। Thank You So Much For Watching this video. Have a great day guys.